हेलो स्टूडेंट्स तो हम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की उत्साह और अट नहीं रही है कविता के भावार्थ हम समझ चुके हैं। प्रश्न उत्तर हमने साझा किए हैं। अट नहीं रही है कविता में से, इन पंक्तियों में से मैंने कुछ छः प्रश्न आपको किए थे। उन प्रश्नों के उत्तर हम साझा कर लेते हैं, फिर हम पाठ्य पुस्तक के प्रश्न उत्तर की ओर बढ़ेंगे। तो अट नहीं रही है कविता में पहला प्रश्न मैंने आपको पूछा था, वह किस समय की शोभा है जिससे कवि की आँख हटाने पर भी नहीं हटती? संक्षेप में बताइए। तो इसी तरह के टू मार्क्स में क्वेश्चन आता है। तो उत्तर होगा, देखिए फागुन मास की शोभा ऐसी मोहक होती है कि कवि की आँख उस पर से हटती नहीं है। कहीं सरसराती फड़फड़ाती हवा चल चल रही है, कहीं डालियाँ पत्तों से भर गई हैं, कहीं सुगंधित फूलों की बहार छा गई है, सब और शोभा छा गई है। दूसरा प्रश्न था, फागुन में कौन सी ऋतु होती है और उसकी क्या विशेषताएँ हैं? दो प्रमुख विशेषताएँ लिखिए। तो देखिए, फागुन में वर्षा ऋतु होती है। उस समय आकाश में बादल घुमड़ते हैं, हवाएँ फरफराती हैं, सब और सुगंधित फल फूल खिल उठते हैं। तीसरा प्रश्न था, मानव के तन पर फागुन की आभा का क्या प्रभाव पड़ रहा है? तो देखिए, फागुन में मानव के तन पर मस्ती छा जाती है। और इसमें चौथा प्रश्न मैंने किया था, कविता में वसंत ऋतु का वर्णन हुआ है, आप कैसे कह सकते हैं? ठीक है, तो देखिए, कविता में वसंत ऋतु का वर्णन हुआ है। वसंत में ही वृक्षों पर नए पत्ते आते हैं, चारों ओर तरह तरह के फूल खिलाते हैं, वातावरण में सुगंध छा जाती है। फागुन का महीना भी वसंत ऋतु की पुष्टि करता है। ठीक है, और आज पांचवा प्रश्न मैंने कहा था, आंख शब्द के दो पर्यायवाची शब्द बताइए। तो ये तो आपको आता ही होगा ना, नयन, चक्षु, लोचन, है ना। और इस कविता के रचयिता कौन है? ये प्रश्न मैंने छठा प्रश्न किया था। इस कविता के रचयिता कौन है? तो इस कविता के रचयिता हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ठीक है, तो चलिए अब हम प्रश्न उत्तर की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न अभ्यास, आज हम उत्साह के ही प्रश्न करेंगे। ठीक है, और पहला प्रश्न इसमें है, कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है, क्यों?
कवि बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए कहता है क्यों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, इसका प्रश्न और किस किस तरीके से बन सकता है। बादल से फुहार, रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए क्यों कहा गया? तर्क सहित उत्तर दीजिए। प्रश्न बदला है, उत्तर वही रहेगा, ठीक है। और प्रश्न का मतलब ये है, जो पहला प्रश्न हमने किया था, पहला प्रश्न जो है वो ऐसे बदल के आ सकता है। कवि निराला ने बादलों से गरज कर बरसने को क्यों कहा है, ऐसा भी पूछ सकते हैं। या कवि बादल को गरजने के लिए क्यों कहता है, ऐसा भी आ सकता है। या उत्साह कविता में कवि बादलों से क्या अनुरोध करता है और क्यों? तो ये प्रश्न इतने तरीकों से ये आ सकता है और उत्तर इसका एक ही है। उत्तर है, ध्यान से सुनेंगे और इसको अपनी नोटबुक में आपने करना है। उत्तर है, कवि बादलों को क्रांति का सूत्रधार मानता है। कवि बादलों को क्रांति का सूत्रधार मानता है। वह उससे पौरुष दिखाने की कामना करता है, इसलिए वह उसे गरजने बरसने के लिए बुलाता है, न कि फुहार छोड़ने, रिमझिम बरसने या केवल बरसने के लिए। कवि तापों और दुखों को दूर करने के लिए क्रांतिकारी शक्ति की अपेक्षा करता है। ठीक है, तो ये पहले प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न, कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है? या प्रश्न ऐसे भी आ सकता है, उत्साह कविता के शीर्षक की सार्थकता पर विचार कीजिए। ठीक है, तो उत्तर क्या होगा? देखिए, कविता का शीर्षक उत्साह इसलिए रखा गया है क्योंकि यह बादलों की गर्जन और उमड़न घुमड़न से मेल खाता है। बादलों में भीषण गति होती है, उसी से यह वह धरती के ताप हरता है। कवि ऐसी ही गति, ऐसी ही भावना और शक्ति चाहता है। ठीक है, तीसरा प्रश्न, कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? तो देखो, कविता में बादल तीन अर्थों की ओर संकेत करता है। पहला, इसको पॉइंट वाइज आप लिख सकते हैं। पहला है जल बरसाने वाली शक्ति के रूप में।
दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं, उत्साह और संघर्ष के भाव भरने वाले कवि के रूप में, ठीक है। पहला, जल बरसाने वाली शक्ति के रूप में। दूसरा पॉइंट है, उत्साह और संघर्ष के भाव भरने वाले कवि के रूप में। तीसरा है, पीड़ाओं का ताप हरने वाली सुखकारी शक्ति के रूप में, ठीक है। तीन पॉइंट हो गए ना। चौथा प्रश्न, शब्दों का ऐसा प्रयोग जिससे कविता के किसी खास भाव या दृश्य में ध्वन्यात्मक प्रभाव पैदा हो, नाद सौंदर्य कहलाता है। उत्साह कविता में ऐसे कौन से शब्द हैं जिनमें नाद सौंदर्य मौजूद है, छांट कर लिखें। तो देखिए, निम्नलिखित शब्दों में नाद सौंदर्य है, घेर घेर घोर गगन, ठीक है। और अगला है ललित ललित काले घुंघराले, बाल कल्पना कैसे पाले, ठीक है। इनमें नाद सौंदर्य मौजूद है। रचना और अभिव्यक्ति के प्रश्न है। पांचवा प्रश्न, जैसे बादल उमड़ घुमड़ बारिश करते हैं, वैसे ही कवि के अंतर्मन में भी भावों के बादल उमड़ घुमड़ कर कविता के रूप में अभिव्यक्त होते हैं। ऐसे ही किसी प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर अपने उमड़ते भावों को कविता में उतारिए। तो ये तो आपका स्वयं करने का प्रश्न है, ठीक है। पहले चार प्रश्न आप नोटबुक में करें, इसको आप रफ नोट में कर लें, ठीक है। समय मिले तो एक कविता लिख डालिए। और पाठ्येतर सक्रियता में प्रश्न है, बादलों पर अनेक कविताएं हैं, कुछ कविताओं का संकलन करें और उनका चित्रांकन भी कीजिए, ठीक है। तो ये भी स्वयं आपके करने का प्रश्न है कि आप इसमें सुमित्रा नंदन पंत की बादल कविता पढ़ें, उसका संकलन आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा उत्साह कविता के प्रश्न उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। कल हम अट नहीं रही है कि हम प्रश्न उत्तर साझा करेंगे। तो आज के लिए यही काम है आपका कि इसको आप नोटबुक में करें। केवल चार प्रश्न हैं। उत्साह जब आप लिखें तो ऊपर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, पहले उत्साह लिखिए, उसके प्रश्न उत्तर, फिर अट नहीं रही है वो हेडिंग डालेंगे, फिर उसके प्रश्न उत्तर, ठीक है। तो आज का काम यही है कि आप उत्साह कविता के चारों प्रश्न उत्तर अपनी नोटबुक में आप करेंगे, ठीक है। कल मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। अट नहीं रही है कविता के प्रश्न उत्तर साझा करेंगे। Till then bye and thank you.